Quick IAS, compose your dream.
Hello दोस्तों, quick IAS यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग bihar special geography के अंतर्गत बिहार की भूगर्भिक संरचना को देखेंगे कि बिहार में कौन-कौन सी भूगर्भिक संरचना पाई जाती है, कौन-कौन सी चट्टानें पाई जाती हैं और उन चट्टानों से कौन-कौन सा क्षेत्र बिहार का बनाया गया है। यहाँ से क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, इसको बहुत अच्छे से देखना है। बिल्कुल मैप के थ्रू इसको मैंने बताया है, तो आप लोग इसको बहुत अच्छे से देखिएगा। कहीं कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछिएगा, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि 70 BPSC के जो प्री का पेपर है वो 13 दिसंबर को है, डेट आ चुकी है और आप लोग इसको बहुत अच्छे से देखिएगा, क्योंकि क्वेश्चन ऐसे ही पूछे जाएंगे। तो जब तक हम मैप के थ्रू नहीं पढ़ेंगे तब तक समझ में चीज़ें नहीं आती हैं। तो मेरा प्रयास है कि आपको चीज़ों बिल्कुल मैप के थ्रू बताया जाए, जिससे अगर क्वेश्चन कभी आए तो गलत ना होने पाए और आपका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाए। ठीक है, तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपकी तैयारी लगातार होती रहे। हम लोग शुरू करते हैं सीधे लेसन की ओर। अब अगर हम बात करते हैं कि बिहार की भूगर्भिक संरचना कैसी है, तो पहले हम डायग्राम के माध्यम से देखेंगे और फिर हम मैप के माध्यम से देखेंगे। तो बिहार की भूगर्भिक संरचना चार प्रकार से पाई जाती है। बिहार में चार प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं। सबसे पहला है आपका धारवाड़ क्रम की चट्टानें, जो सबसे पुरानी चट्टानें हैं। और धारवाड़ क्रम की चट्टानें कहाँ पाई जाती हैं? तो बिहार का जो दक्षिणी पठारी क्षेत्र है, यहाँ पर जो है धारवाड़ क्रम चट्टानें पाई जाती हैं, जो सबसे पुरानी क्रम की चट्टानें हैं। ठीक है, और जितने भी खनिज पाए जाते हैं वो धारवाड़ क्रम चट्टानों में ही पाए जाते हैं, चाहे सोना हो, चाहे लोहा हो, चाहे आपका तांबा हो, मैग्नीशियम हो, कुछ भी होता है, जितने भी महत्वपूर्ण खनिज हैं सब धारवाड़ क्रम चट्टानों में ही पाए जाते हैं। धारवाड़ इसका नाम कैसे पड़ गया? तो कर्नाटक में एक जिला है धारवाड़, पहली बार उस चट्टान की खोज यहीं पर हुई थी, इसलिए इसका नाम पड़ गया धारवाड़ क्रम की चट्टानें। और ये सबसे महत्वपूर्ण चट्टानें हैं। तो बिहार का जो दक्षिणी पठारी क्षेत्र है वहां पर धारवाड़ क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। इसके बारे में अभी हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे। इसके बाद है आपका दूसरा विंध्य क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। तो विंध्य क्रम चट्टानें कहाँ पाई जाती हैं? तो जो बिहार का दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र है, कैमूर या रोहतास का जो पठार है, यहाँ पर विंध्य क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। तो यहाँ पर विंध्य पर्वत का विस्तार है, इसीलिए जो है इस क्षेत्र में विंध्य क्रम चट्टानें पाई जाती हैं। तीसरा है आपका टर्सरी क्रम की चट्टानें बिहार में कहाँ पाई जाती हैं? तो जो बिहार का उत्तर पश्चिमी क्षेत्र है, सोमेश्वर की जो पहाड़ी, शिवालिक जो पहाड़ी का क्षेत्र है, वहां पर जो है टर्सरी क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। और चौथा आपका जो बिहार में जो चौथी चट्टानें पाई जाती है, चौथी कौन सी चट्टानें हैं, वो आपका है क्वाटनरी चट्टानें हैं, जो बिहार में गंगा के मैदान इसी से बना हुआ है, इसमें यही चट्टानें पाई जाती हैं। अब अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए कि कैमूर या रोहतास का पठार किस क्रम के चट्टान का बना हुआ है, तो विंध्य क्रम की चट्टान का।
बिहार का जो दक्षिणी पठारी क्षेत्र है, जैसे आपका नवादा मुंगेर का जो खड़गपुर की पहाड़ी क्षेत्र है, इस पूरे क्षेत्र में कौन किस क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। जमुई का जो जिला है तो वहाँ बताना होगा आपको धारवाड़ क्रम की चट्टानें, ठीक है। इसके अलावा टर्सरी क्रम चट्टानें कहाँ पाई जाती हैं, तो सोमेश्वर की पहाड़ी जो शिवालिक क्षेत्र है आपको पूर्वी और पश्चिमी चंपारण के क्षेत्र में, वहाँ पर जो है टर्सरी क्रम चट्टानें पाई जाती हैं। तो आपसे पूछा जाएगा कि जो मैं सोमेश्वर की जो पहाड़ी है बिहार में, वो किस क्रम की चट्टान का बना हुआ है, तो आपको बताना होगा टर्सरी क्रम की चट्टान का। और एक है आपका क्वाटरनरी चट्टान का, तो ये गंगा का जो मैदान है बिहार में, उत्तरी गंगा का मैदान और दक्षिणी गंगा का मैदान, उसका निर्माण किससे हुआ है, क्वाटरनरी चट्टान से हुआ है। तो बिहार में जो है गंगा का मैदान इसी से बना हुआ है। तो बिहार में चार प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं, इनको हमें बहुत अच्छे से याद रखना है। अगर क्वेश्चन अगर आए तो गलत ना होने पाए। अगर आप इसको अच्छे से डायग्राम के माध्यम से और मैप के माध्यम से अगर इसको समझेंगे तो आपके क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। और इसीलिए मैं हर टॉपिक को आपको कराऊंगा कि कोई भी टॉपिक छूटने ना पाए और आपके सारे टॉपिक क्लियर हो जाएं। अब हम इसको मैप के माध्यम से अगर देखते हैं तो जो बिहार का आपका पठारी क्षेत्र है, आप देख सकते हैं, देख सकते हैं जो ये पठारी क्षेत्र है आपका, जो है बिहार का दक्षिणी पठारी क्षेत्र किसका बना हुआ है, तो ये धारवाड़ क्रम की चट्टानों का बना हुआ है, ठीक है। और जितने भी बहुमूल्य खनिज हैं सब इसी चट्टानों में पाए जाते हैं, ठीक है। जैसे देखा होगा जमुई में सोना पाया जाता है, तो वो जमुई कहाँ है, यहाँ पर है, तो ये किस क्रम चट्टान का बना हुआ है, तो धारवाड़ क्रम चट्टान का बना हुआ है। दूसरा है आपका बिंध क्रम चट्टानें कहाँ पाई जाती हैं, तो जो कैमूर रोहतास का पठार है, यहाँ बिंध क्रम चट्टानें पाई जाती हैं। और यह बिहार का कौन सा क्षेत्र है, दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र है। दिशा भी पूछा जा सकता है, स्थान भी पूछा जा सकता है। तीसरा जो आपका है वो कौन सी क्रम चट्टानें हैं, तो आपका है क्वाटरनरी क्रम की चट्टानें हैं कि इससे कौन बना हुआ है, तो इससे गंगा का मैदान बना हुआ है, ये लिखा हुआ भी है। और जो चौथा है आपका जो है टर्सरी क्रम चट्टाने से क्या बना हुआ है, सोमेश्वर की पहाड़ी, ये बिहार का उत्तर पश्-, जो है पश्चिमी क्षेत्र है। सोमेश्वर की पहाड़ी जो चट्टानें पाई जाती हैं उसको याद रखना है, टर्सरी क्रम की चट्टानों का बना हुआ है। तो मैंने डायग्राम के माध्यम से बताया, मैप के माध्यम से बताया। अब इसको अगर हम एक एक चीज़ को अच्छे से और पढ़ के बताएंगे तो दिमाग में और आपको अच्छे से आएगा, और क्वेश्चन कैसे इसके पूछे जाते हैं वो भी मैं बता दूंगा, तो आपका ये, ये टॉपिक बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। और टॉपिक वाइज मैं बिल्कुल करा रहा हूँ, चाहे bihar special हो और चाहे आपका यूपी स्पेशल हो, जितने भी टॉपिक हैं हम सब कराएंगे, और ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी सारे टॉपिक कराएंगे। तो इसलिए इसको बहुत अच्छे से देखिएगा, क्वेश्चन अगर आए तो गलत ना होने पाए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। सबसे पहले आएंगे धारवाड़ चट्टाने। धारवाड़ क्रम की चट्टानें बिहार में कहाँ पाई जाती है, मैंने पहले ही बताया। जो बिहार का दक्षिणी पठारी क्षेत्र है, यहाँ पर जो है धारवाड़ क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। धारवाड़ नाम कैसे पड़ गया, तो कर्नाटक में एक जिला है धारवाड़, पहली बार वहीं पर इस चट्टान की खोज हुई थी, इसलिए इसका नाम पड़ गया धारवाड़ क्रम की चट्टानें। ये भारत में बहुत जगह पाई जाती हैं, बिहार के दक्षिणी क्षेत्र में पाई जाती हैं। जो आपका अरावली पहाड़ी है राजस्थान में, वो भी धारवाड़ क्रम की चट्टानों से ही बना हुआ है। तो बिहार का जो दक्षिणी क्षेत्र है ये धारवाड़ क्रम चट्टानों का है, और जितने भी बहुमूल्य खनिज हैं सब इसी क्रम की चट्टानों में पाए जाते हैं।
सबसे पहले बात करेंगे इसका निर्माण कब हुआ है, तो जो धारवाड़ क्रम चट्टान है उसका निर्माण हुआ है प्री कैम्ब्रियन युग में हुआ है। तो पहला क्वेश्चन आपसे यही पूछा जाएगा कि बिहार में धारवाड़ क्रम चट्टानों का निर्माण कब हुआ है, किस युग में हुआ है, तो ये किस युग में हुआ है, प्री कैम्ब्रियन युग में हुआ है। पहला क्वेश्चन आपको ये हो गया। धारवाड़ क्रम चट्टानें बिहार के दक्षिण पूर्व में जमुई, नवादा, मुंगेर की पहाड़ी, इसके अलावा खड़गपुर की पहाड़ी, राजगीर, बोधगया आदि क्षेत्रों में पाई जाती हैं। तो ये जितने जिले हैं इन जिलों को आपको अच्छे से याद रखना है। और ये सारे जिले कहाँ हैं, तो ये आपका दक्षिणी क्षेत्र में है, अभी जहाँ ये आपको मैं मैप से बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये, ये भी याद रखना, जिला भी पूछा जा सकता है कि किस जिले में कौन चट्टानें पाई जाती हैं, ठीक है। इसमें क्या-क्या पाया जाता है, तो इसमें जो है शिस्ट, नीस, ग्रेनाइट जो है, फाइलाइट और क्वार्टजाइट आदि तत्वों की प्रधानता होती है। और ये जीवाश्म, इस चट्टान में जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि धारवाड़ क्रम चट्टानों में जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं, इसीलिए धारवाड़ क्रम चट्टानों में पेट्रोलियम और कोयला नहीं पाया जाता है। कोयला और पेट्रोलियम गोंडवाना क्रम चट्टानों में पाया जाता है, ना कि धारवाड़ क्रम चट्टानों, क्योंकि इसमें जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं। परंतु इनका आर्थिक महत्व अधिक होता है, क्योंकि इसमें कोबाल्ट, मैंगनीज, अभ्रक, क्रोमियम आदि निक्षेप पाए जाते हैं। इसके अलावा सोना, लोहा, तांबा, जितने भी बहुमूल्य खनिज हैं सब कहाँ पाए जाते हैं, तो धारवाड़ क्रम चट्टानों में पाए जाते हैं। ये आपको याद रखना है। सोने का उत्पादन भी इसी क्रम की चट्टान में होता है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, दूसरा है आपका बिंद क्रम चट्टानें। तो बिहार में बिंद क्रम चट्टानें कहाँ पाई जाती हैं, तो बिहार के दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र में कैमूर या रोहतास का जो पठार है, यहाँ पर बिंद क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। और इसी क्रम चट्टानों में चूना पत्थर पाया जाता है, लाल बलुआ पत्थर पाया जाता है, बलुआ पत्थर पाया जाएगा। और इसके अलावा हीरे का उत्पादन भी इसी क्रम चट्टान में होता है, बिंद क्रम की चट्टानों में, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, इसका निर्माण कब हुआ है, तो इसका भी निर्माण कब हुआ है, प्री कैम्ब्रियन युग में हुआ है। तो प्री कैम्ब्रियन युग में बिंद क्रम का भी चट्टान का निर्माण हुआ है और धारवाड़ का निर्माण हुआ है, दोनों इसी युग में हुआ है। आपको पहला क्वेश्चन ये याद रखना है। बिंद क्रम चट्टानें बिहार के दक्षिण पश्चिम में सोन नदी के उत्तर में कैमूर तथा रोहतास आदि क्षेत्रों में पाई जाती हैं। कैमूर पठार को रोहतास पठार के नाम से भी जाना जाता है। तो याद रखना, अगर आपसे पूछा जाए कि कैमूर पठार या रोहतास पठार में किस क्रम चट्टानें पाई जाती हैं, तो आपको क्या बताना है, बिंद क्रम चट्टानें, और यह किस युग में बनी है, तो प्री कैम्ब्रियन युग में बनी है। यही सब क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसी को बेसिक आपको मजबूत करने की जरूरत है, ठीक है। बिंदक्रम चट्टानों को दो वर्गों में बांटा जाता है, एक निचला बिंदक्रम चट्टानें, एक ऊपरी बिंदक्रम चट्टानें। निचली क्या है, इसे हम कहते हैं सेमरी क्रम चट्टानें। ये संकीर्ण पट्टी के रूप में सोन नदी के उत्तर में रोहतास जिले में पाई जाती है। यह क्षेत्र चूना पत्थर, बलुआ पत्थर और शैल आदि के खनन का प्रमुख क्षेत्र होता है। कच्चे माल की उपलब्धता के कारण इस क्षेत्र में सीमेंट का उत्पादन अधिक होता है। तो जो बच्चे इस क्षेत्र में होंगे, डालमिया नगर जो क्षेत्र है इसी नगर में क्षेत्र में आता है, तो यहाँ सीमेंट का उत्पादन जो क्या होता है ज़्यादा होता है, क्योंकि यह चूना पत्थर ज़्यादा पाया जाता है।
अब बात करते हैं ऊपरी बिंद क्रम की चट्टानों का, के अंतर्गत कैमूर क्रम की चट्टानें जो है रोहतास और कैमूर जिलों में पाई जाती हैं। इसमें क्या पाया जाता है? बलुआ पत्थर जो है, इसके अलावा कांगलो, लोमरेट, क्वार्टरजाइट आदि खनिज पाए जाते हैं। पायराइट के उत्पादन बिहार सबसे अग्रणी है। तो याद रखना, पायराइट एक चूने का प्रकार होता है जिसके उत्पादन में बिहार पूरे भारत में नंबर एक पर है। बिहार में अम अमझोर रोहतास पायराइट के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तो यही खान है जहां से पायराइट का उत्पादन होता है रोहतास जिले में, ये भी याद रखना है। यहाँ के पायराइट में गंधक की मात्रा लगभग 40 परसेंट होती है। पायराइट का उपयोग जो है सल्फ्यूरिक अम्ल, कागज, रबड़ और चीनी आदि उद्योगों में किया जाता है। तो कहाँ की करते हैं ये भी बता दिया गया है। और ये किस, अगर आपसे पूछा जाए कि पायराइट किस क्रम चट्टानों में पाया जाता है तो आपको बताना होगा बिंद क्रम चट्टानों में। कहाँ पाया जाता है? रोहतास और कैमूर जिलों में पाया जाता है। ठीक है, और बिहार उसके उत्पादन में पूरे भारत में नंबर एक पर है। ठीक है, इसके अलावा है बिंद क्रम की जो चट्टानें हैं वो सामान्यतः जीवाश्म विहीन होती हैं, मतलब इसमें भी जीवाश्म नहीं पाया जाता है। ठीक है, किंतु कैमूर क्रम की चट्टानों में जो है नितल में कार्बनिक पदार्थों की उपस्थिति से वनस्पति जीवन के कुछ संकेत मिलते हैं। इन चट्टानों का उपयोग जो है सासाराम में स्थित शेरशाह सूरी के मकबरे में, सारनाथ के स्तूप में, दिल्ली के लाल किले और जामा मस्जिद के निर्माण में हुआ है। तो यहाँ की जो चट्टानें हैं लाल बलुआ पत्थर, उससे इन सब भवनों का निर्माण हुआ है, चाहे वो शेरसूरी का शेरशाह सूरी का मकबरा हो, चाहे वो आपका सारनाथ का स्तूप हो, दिल्ली का लाल किला हो, जामा मस्जिद हो, सब लाल बलुआ पत्थर से ही बने हैं। तो याद रखना ये सब कहाँ पाए जाते हैं? बिंद क्रम की चट्टानों में पाया जाता है लाल बलुआ पत्थर भी और बलुआ पत्थर भी। ठीक है, आपको इसको अच्छे से याद रखना है। ठीक है, अब आते हैं जो है टर्सरी क्रम की चट्टानों की अगर बात करते हैं तो टर्सरी क्रम चट्टानें कहाँ पाई जाती हैं? तो याद रखना जो आपका बिहार का उत्तर पश्चिमी क्षेत्र है, जिसे हम सोमेश्वर की पहाड़ी का क्षेत्र कहते हैं, हरहा और दून घाटी का जो क्षेत्र है, इसे हम जो है शिवालिक पर्वत का विस्तार मानते हैं, उसमें टर्सरी क्रम चट्टानें पाई जाती है। तो आपसे पूछा जाएगा कि सोमेश्वर की पहाड़ी का क्षेत्र जो है किस क्रम चट्टानों चट्टानों को बना है, तो आपको बताना होगा टर्सरी क्रम की चट्टानों का। इसके अलावा आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि टर्सरी क्रम चट्टानें बिहार में कहाँ पाई जाती हैं, तो उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में दिशा भी पूछा जा सकता है, जिला भी पूछा जा सकता है, पहाड़ी भी पूछा जा सकता है। तो आपको अच्छे से ये याद रखना है। ठीक है, लिखा है टर्सरी चट्टानें हिमालय के दक्षिण में जो है शिवालिक पर्वत श्रेणी में पाई जाती हैं। इनका निर्माण टर्सरी कल्प के जो है मायोसीन से लेकर के क्वाटनरी कल्प के आरंभ में प्लेस्टोसीन तक हुआ है। तो ये सब अलग अलग युग हैं जो है ज्योग्राफी के, तो इसी युग में हुआ, तो आपको याद रखना प्लेस्टोसीन युग में हुआ है किसका निर्माण, तो टर्सरी क्रम की चट्टानों का हुआ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बिहार का जो जो है उत्तर पश्चिमी भाग में स्थित सोमेश्वर की पहाड़ी और दून घाटी बाह्य हिमालय या शिवालिक हिमालय श्रेणी का भाग होता है। ये भी आपको याद रखना है कि शिवालिक श्रेणी का जो भाग है वो कौन है? सोमेश्वर, दून घाटी, हरहा घाटी है। ठीक है, तो अगर एग्जाम में अगर आपसे पूछा जाए कि क्या हिमालय के शिवालिक श्रेणी का विस्तार बिहार में है, बिल्कुल है। इसमें बालू पत्थर और चूना पत्थर आदि के निक्षेप पाए जाते हैं। इनका निर्माण टेथिस सागर के अवसादों के निक्षेप से होने के कारण इसमें खनिज तेल के संचित भंडार प्राप्त होते हैं। अब आपसे पूछा जाएगा कि जो है टेथिस सागर क्या है, तो जहां पर आज हिमालय है पहले वहां एक टेथिस सागर था, बाद में जो है वहीं पर हिमालय की उत्पत्ति हुई है, तो इसीलिए यहाँ पे जो है निक्षेप जमा होने की वजह से खनिज तेल पाए जाते हैं। इसीलिए जो याद रखना बिहार का जो उत्तर पश्चिमी भाग है वहां पर सोमेश्वर की पहाड़ी के आसपास वहां यह संभावना व्यक्त की गई है कि खनिज तेल पाए जा सकते हैं, इसीलिए आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वाटरनरी क्रम चट्टानें बिहार में ये चौथा क्रम की चट्टानें हैं। इससे क्या बना हुआ है, तो इससे गंगा के मैदान का निर्माण हुआ है। तो अगर आपसे पूछा जाए गंगा के मैदान का निर्माण किससे हुआ है, क्वाटरनरी चट्टानों के क्रम से हुआ है। ठीक है, तो याद रखना ये बहुत महत्वपूर्ण सारे क्वेश्चन है, मैंने इसको बताया है अच्छे से। क्वाटरनरी चट्टानों का विकास जो है प्लेस्टोसीन, प्लेस्टोसीन में और होलोसीन काल में हुआ है। अब आपको ये अच्छे से याद रखना है कि जो है अगर पूछा जाए क्वाटरनरी चट्टानों का विकास कब हुआ है, तो प्लेस्टोसीन युग में और होलोसीन युग में हुआ है। पहला क्वेश्चन ये बनेगा। गंगा के मैदान का निर्माण प्रायद्वीपीय पठार और हिमालय के मध्य में एक द्रोणी है नुमा गर्त में टेथिस सागर के अवशेष और गंगा और उसकी सहायक नदियों द्वारा लाए गए अवसादों के निक्षेप से हुआ है। किसका निर्माण, तो याद रखना गंगा, बिहार के गंगा का जो निर्माण हुआ है नदियों के लाए गए अवसाद से हुआ है। और यहाँ चट्टानें कौन सी पाई जाती हैं, क्वाटरनरी क्रम चट्टानें पाई जाती है। तो गंगा का मैदान जो बिहार में है वो क्वाटरनरी चट्टानों का ही बना हुआ है। ठीक है, बिहार का मैदान गंगा के मैदान का ही एक भाग है। क्वाटरनरी कल्प की चट्टानें परतदार होती हैं। तो ये चट्टानें कैसी होती हैं, ये परतदार होती हैं, इसलिए हर परत में यहाँ पर मिट्टी अलग-अलग पाई जाती है जब कभी गंगा के मैदान में खुदाई होती है। जिसका निर्माण वर्तमान में जारी है। इसका निर्माण जलोढ़, बालू, बजरी और पत्थर से बनी चट्टानों से हुआ है। क्यों? क्योंकि नदियां जब लाती हैं तो अवसाद जमा करती हैं और अवसाद जमा होने से ही इन चट्टानों का निर्माण हुआ है परतदार क्रम में। ठीक है, आगे लिखा है इनकी गहराई कितनी है, तो 1000 मीटर से लेकर के 1500 मीटर के मध्य है। तो जो गंगा के मैदान में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है उसकी गहराई 1500 मीटर तक है, ये भी याद रखना है। यद्यप कहीं-कहीं इससे भी अधिक गहराई पाई जाती है, जैसे बंगाल में आप जाएंगे तो वहाँ पे 2000 मीटर तक की गहराई में पाया जाता है। क्या भी क्या चीज़, जलोढ़ जो है मिट्टी पाई जाती है। ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसको भी याद रखना, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, अब हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो बिहार के दक्षिणी गंगा के मैदान में अवस्थित पहाड़ियाँ कौन सी हैं? जो पहाड़ियाँ हैं वो किसकी बनी हैं? तो धारवाड़ कालीन क्वार्टरजाइट चट्टानों की बनी है। तो धारवाड़ क्रम चट्टानों की बनी है जो दक्षिणी जो है बिहार में जो है पहाड़ियाँ पाई जाती है। जैसे आपका खड़गपुर पहाड़ी हो गया, आपका नवादा में जो पहाड़ियाँ हैं, जो आपका राजगीर की पहाड़ियाँ हैं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका ए हो जाएगा।
बिहार के दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र की पहाड़ियां किस समूह की बनी है? तो विंध्य क्रम चट्टानों की बनी है। अभी मैंने बताया कैमूर और आपका रोहतास पठार कहाँ है? तो बिहार के दक्षिण पश्चिम में है, ये विंध्य क्रम की चट्टानों के बने हैं, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट आपका बिहार के उत्तर पश्चिमी भाग में स्थित पहाड़ी जिसे शिवालिक श्रेणी की पहाड़ी कहा जाता है का निर्माण किस काल में हुआ है? अभी मैंने बताया तो किस काल में हुआ है, तो प्लेस्टोसीन युग में हुआ है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा। अभी मैंने आपको इसको व्याख्या करके बताया भी था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा जिला धारवाड़ भूस्तरीय संरचना वाला भाग नहीं है? तो बिहार में जो आपका नवादा, जमुई और मुंगेर है, यहाँ धारवाड़ क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं, लेकिन जो रोहतास है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। रोहतास में विंध्य क्रम चट्टानें पाई जाती हैं, ठीक है, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। तो जिलों को भी हमें याद रखना है। बिहार के निम्न हिस्से में से कौन सा हिस्सा भूतात्विक दृष्टि से अपेक्षाकृत पुराना है? तो सबसे पुरानी चट्टान कौन सी पाई जाती है? धारवाड़। और धारवाड़ चट्टानों से क्या बना हुआ है? तो उससे बना हुआ है खड़गपुर की पहाड़ी का क्षेत्र। तो खड़गपुर की पहाड़ी बिहार में सबसे पुराना है, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा। और यहाँ धारवाड़ क्रम चट्टानें पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बिहार का दक्षिण पूर्वी भाग में मुंगेर जिले के खड़गपुर पहाड़ी, जमुई के बिहार शरीफ, राजगीर, बोधगया, नवादा आदि क्षेत्रों में कौन सी चट्टानें पाई जाती हैं? तो यहाँ कौन चट्टानें पाई जाती हैं? तो याद रखना प्री कैम्ब्रियन युग की धारवाड़ क्रम चट्टानें पाई जाती हैं। तो इन पूरे जिले में धारवाड़ क्रम चट्टानें पाई जाती हैं। और धारवाड़ क्रम चट्टानों का निर्माण कब हुआ है? तो प्री कैम्ब्रियन युग में हुआ है, इसलिए दोनों एक साथ दे दिया गया है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बिहार के दक्षिणी पश्चिमी भाग यानी सोन नदी के उत्तर में रोहतास और कैमूर जिले में विस्तृत कौन सी चट्टानें पाई जाती हैं? तो यहाँ पे विंध्य क्रम चट्टानें पाई जाती हैं। और विंध्य क्रम चट्टानों का निर्माण किससे हुआ है? प्री कैम्ब्रियन युग में हुआ है। तो याद रखना यहाँ पे एक चीज बहुत अच्छे से आपको गौर करना है, चाहे धारवाड़ क्रम चट्टानें हो और चाहे विंध्य क्रम चट्टानें हो, दोनों का निर्माण प्री कैम्ब्रियन युग की चट्टानों से ही हुआ है, युग में हुआ है, इसको याद रखना। तो धारवाड़ और विंध्यन दोनों एक ही समय में हुआ है, इसको अच्छे से आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से बिहार की भूगर्भिक संरचना इनमें से कौन सी नहीं पाई जाती है? तो बिहार में भूगर्भिक संरचना का देखा जाए तो चार प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं बिहार में। तो बिहार में कौन सी नहीं पाई जाती है? कुडप्पा क्रम चट्टानें बिहार में नहीं पाई जाती हैं। विंध्य, धारवाड़ और टर्सरी पाई जाती हैं, जबकि कुडप्पा नहीं पाई जाती है। कुडप्पा कहाँ पाई जाती है? झारखंड में पाई जाती है, लेकिन बिहार में नहीं पाई जाती है। और कुडप्पा नाम कैसे पड़ा? तो कुडप्पा जो है याद रखना आंध्र प्रदेश में एक जिला है, पहली बार उस चट्टान की वहीं खोज हुई थी, इसलिए इसका नाम क्या पड़ गया? कुडप्पा क्रम की चट्टानें पड़ गया, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, बिहार में गंगा के मैदान का निर्माण किस क्रम की चट्टान से हुआ है? अभी मैंने आपको बताया था क्वाटरनरी क्रम की चट्टान से हुआ है। अब आपको अच्छे से ये याद हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बिहार के उत्तर पश्चिम में स्थित सोमेश्वर पहाड़ी में, सोमेश्वर की पहाड़ी में कौन सी क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं? तो यहाँ पर टर्सरी क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। तो बिहार का जो आपका उत्तर पश्चिम में स्थित सोमेश्वर की पहाड़ी है, मैंने आपको व्याख्या में पूरा बताया भी है, यहाँ टर्सरी क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। तो ये कुछ क्वेश्चन थे, मैंने बता दिया है, और कौन कौन सी चट्टानें पाई जाती हैं इसको भी मैंने बता दिया है, बिल्कुल मैप के थ्रू बताया है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा। कुछ हेल्प आप लोगों को ये करना होगा हमारे लिए, क्योंकि हम चाहते हैं कि जो है आप लोग हमारी हेल्प थोड़ा करते रहेंगे तो इससे हमारा उत्साह बढ़ता रहेगा और जो है हम आपको और अच्छे अच्छे वीडियो प्रोवाइड कराते रहेंगे। Okay, thank you.